आज हम आपको बताएंगे सेंड कार्ट बनाने सेंड कार्ट के लिए हमें जो चीजें चाहिए उसके लिए हमें चाहिए सेंड पेपर और इस घमल सेंड छाता है जाता है चाहर पेपर सीजर आसेंड पेपर उस पूर्फर you वर इस ओप इस निशेंड लीए उस काड को कैसे बनाते हैं हम आपको बताते हैं सबसे पहले हमने stencils बना लेने हैं cardboard को cut करके उसके ओपर पूरे phonics और numbers अली पर पूरी जो है वो cut करके हमने इस तरीके से यह अपने पास रख लेने हैं जी इसको इस तरीके से sandpaper के ओपर रखना है और इसको draw कर लेना है इस तरीके से फिर इसको cut out कर देना है यह हमने trace करने के बाद इसको cut कर लिया है यह चार पेपर का piece है छोटा सामने cut किया इसके उपर हमने glue अच्छे से लगा के इस तरीके से right side की तरफ करके हमने paste कर लेना है इसको इस तरीके से इसी तरह से हमने numbers, alphabets और half paste कर लेना है सारे cards के उपर यह मैं आपको दिखाती हूँ तरीके से हमने यह card बना लिया है यह सारे phonics के यह alphabets और यह मारे पास numbers यह बच्चों को assess करने के लिए यह card आपके लिए बहुत help करते हैं इसको इस्तमाल करने का तरीका यह है कि बच्चे को जब हमने कोई चीज सिखा लिया है तो बच्च करके हमने यह card उनके आगे रखना है और उनको कहना कि side पर अपना हाथ क्या है और इधर अपनी जो है फिंगर के साथ इसको मैसूस करें कि यह क्या है अगर बच्चे को शेप अच्छे से याद होगी तो वो फॉरण पहचान लेगा zero या इस त्रीके से से के उपर तीन नुक्ते हो जब इसको यू मैसूस करेगा फॉरण उसके माइंड में इसकी शेप आएगी और वो आपको बताएगा अगर इस गेम में बच्चा आपको बता दे आपका alphabet या number जो भी आप उसको पूछ रहे हैं तो फिर आप 100% शोर हो ही है उमीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अगर पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलें थैंक यू